Hello everyone, क्या हाल चाल? Welcome to my channel. Hello hello hello, कैसे हैं आप लोग सब? <clears throat> Let's get started. Hello hello, कैसे हैं? चलो शुरू करें, शुरू करें। चलो बहुत अमेजिंग, बहुत अमेजिंग। चलो आ जाओ। हाँ जी, तो जो बच्चे नए हैं बेटा, टेलीग्राम चैनल है T dot M E slash anand mani zero zero one, ठीक है। संडे को आपके लिए एक स्पेशल गिव अवे है मेरे Instagram पे, मर्चेंडाइज गिव अवे हम कर रहे हैं, तो उसके लिए मुझे Instagram पे फॉलो कर लीजिएगा anand underscore mani one six पे। और ये पूरे लेक्चर के पीडीएफ वगैरह सब आपको मेरे वेबसाइट पे मिल जाते हैं, W W W dot anand mani dot com, ठीक है। आज आपका फुल सिलेबस टेस्ट है, फुल सिलेबस टेस्ट। कल ऐसे ही पार्ट तुमको सरप्राइज दिए थे, इस तरह के सरप्राइजेस आपको मिलते रहेंगे। तो रैंडम क्वेश्चन ही हम करेंगे। मैं देखना चाहता हूँ आप कैसे प्रिपेयर्ड हैं, कैसे अनप्रिपेयर्ड हैं। मतलब हो सकता है कोई टेस्ट है जिसमें ह्यूमन फिजियोलॉजी क्वेश्चन मैं ज़्यादा डाल दूंगा, हो सकता है कोई टेस्ट है जिसमें दूसरे क्वेश्चन मैं ज़्यादा डाल दूंगा, ठीक है। तो ये चलता रहेगा। चल शुरू करें। एवरीवन इज रेडी? एक बार थम्स अप दे दो। नए हो इस चैनल पे तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन दबा दो ताकि आप कोई नोटिफिकेशन मिस ना करें, आप कोई नोटिफिकेशन मिस ना करें। चलिए चल, फ्रूट ऑफ मैंगो, बढ़िया क्वेश्चन से शुरुआत ही हो रहा है। Is simple and fleshy developed from inferior ovary? नहीं भैया, ठीक है। तो it is simple and fleshy and develops from, from monocarpellary superior ovary, from monocarpellary superior ovary, ठीक है। Good job, good job. Living mechanical tissue, ये हमने बात किया था। लिविंग मैकेनिकल टिश्यू की जो बात कर रहे हो आप, कॉलेनकाइमा की बात कर रहे हो, आप कॉलेनकाइमा की बात कर रहे हो। तो it has thickened cell wall at corners, है ना। हम किसकी बात कर रहे हैं? हम कॉलेनकाइमा की बात कर रहे हैं, ठीक है। कॉलेनकाइमा याद रखिएगा लिविंग मैकेनिकल टिश्यू है, और अगर डेड मैकेनिकल टिश्यू की बात करेंगे तो स्क्लेरेनकाइमा होगा। स्टोरेज की बात करेंगे तो पैरेन्काइमा होगा, ठीक है। चलो, consider the given statement. The ground tissue subsystem mainly consists of complex tissue. In a dicot root, the limiting layer of stele has thick walled parenchymatous cell. Vascular bundle is found scattered in monocot stem. कौन सा स्टेटमेंट सही है, कौन सा स्टेटमेंट गलत है, कौन सा क्या है? तो भैया सिर्फ ए इनकरेक्ट है। ग्राउंड टिश्यू सिस्टम में कॉम्प्लेक्स नहीं होता, vascular tissue system complex tissue का बना होता है, बाकी दोनों सही है। Good job, good question, good question, good question, बहुत बढ़िया क्वेश्चन।
Redifferentiated structure in the stelar region with dark brown color due to deposition of organic compound, due to deposition of organic compound, due to deposition of organic compound. तो अगर डिपोजिशन ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड हो रहा है हार्ट, तो क्या हुआ कि टैनिन्स वगैरह का डिपोजिशन हो रहा है, तो इसको हम कहते हैं हार्ट वुड, इसको हम कहते हैं हार्ट वुड। बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर के साथ अगर आंसर लिखोगे तो ज्यादा मुझे ही पता चलेगा तुम सही दे रहे हो या गलत आंसर दे रहे हो, ठीक है। जब भी आप ये टेस्ट दीजिए नोटबुक रखिए, नोटबुक को मिस्टेक नोटबुक में अपने क्वेश्चंस को लिखिए। चलो, eukaryotic cilia and flagella has arrangement of microtubule. कैसा अरेंजमेंट ऑफ माइक्रोट्यूब्यूल्स होता है? Nine plus two arrangement of microtubule, है ना, nine plus two arrangement of microtubule, है ना। प्रोकैरियोट्स में जो फ्लैजेला होता है वो फ्लैजेलिन प्रोटीन का बना होता है, यहाँ पे बना होता है ट्यूबुलिन प्रोटीन का, ठीक है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अगला, lysozyme, ribosome, mitochondria and Golgi apparatus. Lysozyme, ribosome, mitochondria and Golgi apparatus. तो देखो इनकरेक्ट बताना है, ये एसिडिक पीएच पे काम करता है, आंसर आपका ए आ गया है ना, ये एसिडिक पीएच पे काम करता है। राइबोसोम में ठीक है, मेम्ब्रेन बाउंड नहीं है। माइटोकॉन्ड्रिया में डबल स्टैंडर्ड डीएनए होता है, सर्कुलर डबल स्टैंडर्ड डीएनए होता है, ठीक है, ये भी ठीक है। और गोल्जी अपैरेटस में पैकेजिंग ऑफ अ मटेरियल के लिए यूज होता है। आंसर आपका ए, ठीक है। अगला, movement of chromosome to spindle equator. देखो बेटा मैं आपको बताता हूं, ये टेस्ट नहीं है, ठीक है, ये क्या है, ये आपका प्रैक्टिस सेक्शन है और इससे हम अपने कॉन्सेप्ट स्ट्रेंथन करते हैं। ये डिस्कशन है, तो इसमें तुम क्वेश्चन जल्दी कर रहे हो बाद में कर रहे हो उससे पॉइंट नहीं है, ठीक है। टेस्ट के लिए अभी हम Mock Test अभी लेके आएँगे, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट चिंटू क्वेश्चन है जो हम डिस्कस करते हैं आपके साथ, जिससे आपका कॉन्सेप्ट स्ट्रेंथन होता है, है ना। चलो अगला, तो movement of chromosome to spindle equator happens in a particular phase of mitosis. कौन से फेज ऑफ माइटोसिस में होता है? Movement of chromosome to the spindle equator happens in a particular phase of mitosis, happens in a particular phase of mitosis. कौन से फेज में होता है? तो which of the following in the phase comes before this phase, before this phase. तो ये भैया movement of chromosome to spindle equator की बात करें तो इक्वेटोरियल मूवमेंट ऑफ क्रोमोसोम तो भैया कहां होता है, ये बात कर रहे हैं हम मेटाफेज की।
तो मेटाफेज से पहले क्या आता है? प्रोफेज। तो आंसर क्या हो गया? Movement of centriole towards opposite pole, movement of centriole towards opposite pole. चलो अगला, in which of the following stage of meiosis bivalent chromosome is first clearly appears? ठीक है, bivalent formation occurs in zygotene, but अगर आपसे पूछा जाए कि बाइवैलेंट क्लियरली विजिबल कब है तो पैकिटीन की बात करोगे आप। ठीक है, तो bivalent is clearly visible in pachytene, bivalent is clearly visible in pachytene, bivalent formation takes place in zygotene. मैं क्लियरली बता रहा हूं, bivalent formation takes place in zygotene, but bivalent is clearly visible in pachytene, but bivalent is clearly visible in pachytene. बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये पॉइंट लिख लो। Bivalent formation takes place in zygotene, takes place in zygotene, but bivalent is clearly visible in pachytene. Which of the following equation is correct for a turgid cell? Turgid cell, turgid cell में क्या है? टर्जिड सेल, टर्जिड सेल में डीपीडी जीरो होगा, टर्जिड सेल का डीपीडी जीरो होगा, टर्जिड सेल का डीपीडी जीरो होगा, है ना। तो भैया हमने क्या बोला था, हमने क्या बोला था, psi S is equal to minus of OP और psi P is equal to TP. DPD is equal to OP minus TP, ठीक है। तो भैया क्या दोनों जीरो होगा, किसका आ जाएगा, ये आ जाएगा तुम्हारा, ये आ जाएगा तुम्हारा किसमें, टर्जिड सेल में, ठीक है, ठीक। Element required for pollen germination, बार बार सवाल आया, this is Chintu plus question, ठीक है, है ना, required for pollen germination, pollen germination बिल्कुल सही, ठीक है। According to chemo-osmotic hypothesis, during photosynthesis, the proton moves from dash to synthesize ATP. The proton moves from dash. तो क्या होता है, ल्यूमेन से स्ट्रोमा की तरफ जाएगा तभी एटीपी का सिंथेसिस होगा, ल्यूमेन से स्ट्रोमा की तरफ जाएगा तभी एटीपी का सिंथेसिस होगा, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है।
Total number of reduced coenzymes produced in mitochondrial matrix from one glucose is produced from mitochondrial matrix of one glucose is. तो कब प्रोड्यूस इन माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स की बात कर रहा है, माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स की, तो उसमें क्या है, साइटोप्लाज्म में ग्लाइकोलिसिस होता है, माइटोकॉन्ड्रियल मैट्रिक्स में तुम्हारा लिंक रिएक्शन होगा और क्रेब्स साइकिल होगा। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। तो कितना हो गया, तो यहाँ पे तीन, तीन छह और दो आठ, है ना, तीन क्रेब्स साइकिल में, एक साइकिल में, तो क्रेब्स साइकिल दो बार होगा तो छह हो गया यहाँ पे, ठीक है। और दो एसिटाइल कोएंजाइम में जो लिंक रिएक्शन होता है तो कितना हो गया, छह दो आठ, है ना। तो यहाँ पे एट एन ए डी एच और two F A D H two. This is a very very good question, this is a very very good question, is Chintu plus question, ठीक है। अगला, all of the following are artificial auxins except, all of the following are artificial auxin except, ये नेचुरल है, ठीक है। I A and I B A are natural auxin, I A and I B A are natural auxin, ठीक है, ठीक है। चलो अगला, हाँ हिमांशु बेटा तुम अपने कान में तेल डालो, तुम्हारा कान खराब हो गया, ठीक है, है ना, तो होता है, आवाज कम सुनाई देता है उससे, ठीक है। अब पिंक फ्लावर प्रोड्यूसिंग स्नैपड्रैगन, नहीं तो थोड़ा सा हार्पिक भी डाल दोगे तो साफ हो जाएगा। अब pink flower producing snapdragon plant is self crossed, then what will be the genotypic ratio in next generation? Self cross, तो F1 जनरेशन का सेल्फ क्रॉस कर रहा है तो क्या हो गया, सेम फिनोटिपिक और जीनोटिपिक रेशियो सेम होगा, इनकम्प्लीट डोमिनेंस शो करता है तो सेम होगा, ठीक है। अगला, find the odd one out with respect to quantitative inheritance. Quantitative, qualitative जैसे तुम्हारा हो गया, आ, सिकल सेल एनीमिया, क्वांटिटेटिव हो गया जैसे तुम्हारा थैलेसीमिया। तो जो दिख रहा है वो क्वांटिटेटिव है, जो नहीं दिख रहा वो क्वालिटेटिव है। तो देखो भैया कौन सा क्वालिटेटिव हो गया इसमें, आई कलर ऑफ ड्रोसोफिला, बाकी सारे आपके क्वांटिटेटिव हैं, ठीक है, ठीक है, ठीक। अगला, अगला sickle cell anaemia is, sickle cell anaemia क्या होता है भैया, ऑटोसोमल रिसेसिव है, ठीक है। क्या होता है, due to point mutation on sixth codon of beta globin chain, point mutation in sixth codon of beta globin chain. Answer क्या हो गया? आंसर हो गया 2। Chromosomal constitution A A plus X X Y represents Klinefelter's, है ना, X X Y Klinefelter's, Turner होता है एक्स ओ, डाउन होता है ट्वेंटी फर्स्ट ट्राइजोमी, ठीक है। तो आंसर तुम्हारा आ गया 3, आंसर तुम्हारा आ गया 3। Read the following statement and select the correct ones. Read the following statement and select the correct ones. Phosphodinucleotide are linked by 5-3 phosphodiester linkage. अच्छा, the base pairing confers stability to DNA helix. A typical nucleosome has 68 nanometer long DNA helix and the replication is continuous on the DNA template with polarity 5-3. देखो चौथा तो एकदम बहुत जोर से गलत है, चौथा तो बहुत जोर से गलत है, तो करेक्ट वंस आपको बताने हैं। तो dinucleotides are linked by 3-5 phosphodiester linkage, तो पहला भी गलत है, ठीक है। तो भैया ये सही है, ये सही है, तो आंसर क्या हो गया? बी एंड सी, है ना। हमेशा addition of new strand takes place in 5-3 direction, addition of new strand takes place in 5-3 direction. Which of the following process occurs in template independent manner? Template independent manner मतलब टेम्पलेट नहीं चाहिए उसको, ठीक है। तो भैया 3 टेलिंग ऑफ एमआरएनए है ना, टेलिंग ऑफ एमआरएनए में क्या होता है? पॉली ए टेल लगता है, तो कैपिंग और टेलिंग में टेम्पलेट का रिक्वायरमेंट नहीं है, हम एडिनाइलेट रेसिड्यू ऐड कर देते हैं। डालो भैया इसको चिंटू प्लस क्वेश्चन, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, बहुत जोर से मजा आया इस क्वेश्चन में, है ना। चिंटू प्लस क्वेश्चन डालिए इसको। कंस्टिट्यूटिव जीन्स मतलब साथ उसका वाला जो जीन होता है जो तुम्हारा बनाता है, है ना, रिप्रेसर प्रोटीन के लिए, उसको हम कहते हैं कंस्टिट्यूटिव, जो करा रहा है, ठीक है। तो it will code for repressor. Z code करेगा बीटा गैलेक्टोसाइडेज के लिए, वाई कोड करेगा परमिएज के लिए, और ए कोड करेगा ट्रांस एसिटाइल के लिए, ठीक है। ए कोड करेगा ट्रांस एसिटाइलेज के लिए। During DNA fingerprinting VNTR plays an important role. They are, याद है एनसीईआरटी लाइन है, एनसीईआरटी लाइन है, दे आर मिनी सैटेलाइट्स, बिल्कुल एनसीईआरटी लाइन है। Please write down, this is Chintu plus question, this is Chintu plus question, this is NCERT line, please write it down, है ना, प्लीज राइट इट डाउन। अगला, which one of the following is a post fertilization event? Post fertilization, megaspore से एम्ब्रियो सैक नहीं, पॉलिनेशन फर्टिलाइजेशन इवेंट है, ठीक है। जाइगोट से एम्ब्रियो बना तो ये पोस्ट फर्टिलाइजेशन इवेंट है। न्यूसेलस न्यूक्लियस से पेन बना और पेन से एंडोस्पर्म बना, ये भी पोस्ट फर्टिलाइजेशन इवेंट है। तो आंसर क्या हो गया? सी एंड डी, ठीक है। बाकी दोनों प्री फर्टिलाइजेशन इवेंट है, बाकी दोनों प्री फर्टिलाइजेशन इवेंट है। Development of zygote depends on the life cycle of an organism. Zygote undergoes meiosis in which, किस किस केस में zygote meiosis, zygote will undergo mitosis, sorry not meiosis, zygote undergoes mitosis, अभी तो गड़बड़ कर देते हैं। तो किस में? हैप्लोन्टिक लाइफ साइकिल में होगा या हैप्लोडिप्लोन्टिक लाइफ साइकिल में होगा या सिर्फ हैप्लोन्टिक में होता है? हैप्लो जाइगोट अंडरगोज माइटोसिस। देखो, development of zygote depends on the life cycle of an organism. Zygote undergoes mitosis in organisms with, अब देखो जाइगोट क्या है? टू एन, अब इससे बना एम्ब्रियो, ठीक है। अब एम्ब्रियो की प्लॉइडी क्या है? एन। तो कौन सा लाइफ साइकिल में होगा? Zygote will undergo mitosis, zygote will undergo mitosis in haplontic life cycle, ठीक है, हैप्लोन्टिक लाइफ साइकिल, ठीक है। अब इसमें यार हैप्लोडिप्लॉन्टिक हो सकता है कि नहीं हो सकता? देखो अब थोड़े देर के लिए, आ, डिप्लॉन्टिक रहता है और उसके बाद फिर हैप्लोन्टिक हो जाता है, ठीक है। तो हैप्लोडिप्लॉन्टिक नहीं हो सकता उसमें, ठीक है, थोड़े देर के लिए रहता है ना, हाँ, तो इसीलिए स्पोरोफाइट और गैमेटोफाइट दोनों बनता है, इसलिए आंसर ए ज्यादा एप्ट है, ठीक है। During microsporogenesis there is a formation of, during microsporogenesis there is a formation of microspores, है ना। माइक्रोस्पोर मदर सेल से, पॉलन मदर सेल से माइक्रोस्पोर बना, तो हम इसको माइक्रोस्पोरोजेनेसिस कहेंगे, हम इसको माइक्रोस्पोरोजेनेसिस कहेंगे, ठीक। चलिए अगला, incorrect, in pollen grains with mucilage covering, entomophily नहीं होगा, हाइड्रोफिली होगा, यही वाला इनकरेक्ट हो गया, ठीक है। ये भी ठीक है, ये भी ठीक है, ये भी ठीक है। एमॉर्फोफाइलस इज टॉलेस्ट फ्लावर, It is tallest flower. Answer क्या हो गया? आंसर हो गया ए। टिपिकल एंजियोस्पर्म पेन ट्रिप्लॉइड है ना, पेन जो है प्राइमरी एंडोस्पर्म न्यूक्लियस जो है वो ट्रिप्लॉइड होता है, एंडोस्पर्म भी ट्रिप्लॉइड होता है, एल्यूरोन लेयर भी ट्रिप्लॉइड होता है, ठीक है, बाकी सब कुछ डिप्लॉइड होगा। चलो, in a plant if egg is formed is diploid then what will be the ploidy level of secondary nucleus? Egg diploid है, ploidy level of secondary nucleus, ploidy level of secondary nucleus. तो देखो अगर एग डिप्लॉइड है, ठीक है, तो क्या हुआ, तो मतलब टेट्राप्लॉइड था वो, तो सेकेंडरी न्यूक्लियस में क्या होता है, एन प्लस एन स्टेज होता है, तो क्या हो जाएगा ये टेट्राप्लॉइड, तो क्या हो जाएगा ये टेट्राप्लॉइड, है ना। Again this is also Chintu plus question, this is also Chintu plus question. अगला, the exotic collection of wheat and rice which become the basis of green evol-, revolution in India are exotic collection of wheat, wheat पूछ रहा है, ठीक है, wheat, तो देखो जया रत्ना I R eight ये सब सब राइस का वैरायटी है, ठीक है, तो सोनालिका एंड कल्याण सोना होगा, राइट, तो सोनोरा, अच्छा वीट एंड राइस है, दोनों दोनों वीट एंड राइस दिया है ना, exotic collection of wheat and rice है दोनों, तो राइस I R eight हो गया ना, एग्जॉटिक तुम्हारा फिलीपींस है ना, तो आंसर 3 हो गया। Good question, this is also Chintu plus question, यहाँ पे कंफ्यूज हो जाते हैं। गुड क्वेश्चन, लगाओ यार ठप्पा, ठप्पा लगाइए चिंटू प्लस क्वेश्चन को। Which of the following statement is correct? Pusa Gaurav is an improved variety of rapeseed, mustard for resistant of white rust. Pusa Sawani okra aphids के लिए, maize is general deficient in lysine and tryptophan and SCP increases environmental pollution. गलत है, डिक्रीजेस एनवायरमेंटल पॉल्यूशन। आंसर आपका 3 हो गया, it is deficient in lysine and इसमें तो हम इसमें क्या यूज करते हैं, हम नया वैरायटी देते हैं जो इनरिच्ड होता है, इसको हम कहते हैं प्रोटीना एंड शक्ति, जो लाइसिन और उसके लिए ज्यादा होता है। अगला, if sewage water is more polluted तो क्या होगा, बीओडी ज्यादा होगा, ऑर्गेनिक मैटर ज्यादा होगा, डिजॉल्व ऑक्सीजन कम होगा, तो डिजॉल्व ऑक्सीजन कम होगा, ठीक है, ऑर्गेनिक मैटर ज्यादा होगा, बीओडी ज्यादा होगा, बीओडी ज्यादा होगा।
ठीक। A biological control being developed for use in the treatment for several plant disease. Plant disease क्या होगा? Plant disease. A biological control being developed for use in treatment of several plant disease. Plant disease कौन सा है? इंसेक्टाइडल टॉक्सिन। अगर प्लांट में इंसेक्ट आ रहा है तो क्या होगा? तो क्या आ गया बताओ? बहुत बढ़िया, ठीक। तो क्या हो गया? बैसिलस थुरिनजेनिसिस, ठीक है। वैसे तो बैकुलोवायरस, न्यूक्लियोपॉलीहेड्रोवायरस भी आ जाता है इसमें, है ना, बैकुलोवायरस, न्यूक्लियोपॉलीहेड्रोवायरस भी आ जाता है, राइट। <clears throat> ठीक, अगला, the most spectacular and evolutionary fascinating example for mutualism is found in plant animal relationship. ठीक है, इस पे सवाल आया हुआ है, ठीक है, ये भी Chintu plus question, plant animal relationship. Which of the following is not an example of primary succession? Not, not an example of primary succession. ये तुम्हारा सेकेंडरी सक्सेशन होता है क्या? डिफॉरेस्टेड लैंड है ना, या कट तुम्हारा एग्रीकल्चरल लैंड जो होता है, ये secondary deforestation. Pyramid of energy is always upright, इस पे बार बार सवाल आया हुआ है। Pyramid of energy is always upright, ये हमेशा याद रखना, ठीक है। मैंने बताया था पिरामिड ऑफ नंबर तुम्हारा किसका, इकोलॉजिकल पिरामिड वैसे हम कर लेंगे। पिरामिड ऑफ नंबर तुम्हारा ट्री इकोसिस्टम का या तो स्पिंडल शेप होगा या इन्वर्टेड होगा। पिरामिड ऑफ बायोमास एक्वाटिक का इन्वर्टेड होगा, लेक का स्पिंडल होगा, और पिरामिड ऑफ एनर्जी हमेशा अपराइट होगा। Biomagnification of DDT leads to increase concentration in birds, और उससे कैल्शियम मेटाबॉलिज्म खराब होता है तो थिन शेल हो जाता है, थिन शेल हो जाता है। अच्छा, कॉजेस थिकनिंग ऑफ एक्सेल नहीं होगा, थिनिंग ऑफ एक्सेल, थिनिंग होगा, थिकनिंग नहीं है, ये गलत है, इसमें थिनिंग होगा, तो इसलिए टू एंड थ्री नहीं होगा। ध्यान से देखो, अगेन यहीं पे तुम गड़बड़ कर देते, यहीं पे तुम गड़बड़ कर देते। A higher category with assemblage of sweet potato and potato family and exhibiting a few similar characteristics, it is equivalent to a higher category with assemblage of हम्म, क्या ऑप्शन है, समझ नहीं आया। A higher category with assemblage of sweet potato and potato family. अच्छा देखो, देखो क्या कह रहा है, ध्यान से सुनना, इसमें कोई मतलब ही नहीं था। तो क्या है, पोटैटो फैमिली, पोटैटो फैमिली मतलब फैमिली आ गया सोलानेसी, उसके हायर कौन सा कैटेगरी है, ऑर्डर, ठीक है, ठीक है। तो याद रखो एनिमल्स में क्या ऑर्डर होता था, ऑर्डर प्राइमेटा होता था, तो यहां से ये निकाला, ठीक है। लगाइए भाई दिमाग वाले क्वेश्चन, दिमाग वाले क्वेश्चन। चलिए अगला, find the correct match with respect to taxonomical aids. Quick referral system, ex situ conservation, ठीक है, collection of preserve plant and animal specimen museum, ठीक है, ex situ conservation of plants botanical garden, information of one taxon monograph, quick referral system herbarium. तो ए का थ्री, बी का वन, सी का टू और डी का four. Select the group of organisms which lack, which are autotrophic but lack photosynthetic pigment, मतलब कीमो ऑटोट्रॉप्स की बात कर रहा है, कीमो ऑटोट्रॉप्स की बात कर रहा है। तो कौन अपना खाना खुद से बनाएगा? नाइट्रोजोमोनास और Nitrobacter. Which of the following lack cell wall but has pellicle? Euglena में पेलिकल होता है, ठीक है, very important. Wolffia is smallest angiosperm, Wolffia is smallest angiosperm. Branched, septate and predominant dikaryotic mycelium, branched, septate and predominant तुम्हारा क्लब फंगाई है ना। डाइकैरियोटिक माइसेलियम मतलब डाइकैरियन स्टेज मतलब एन प्लस एन स्टेज होता है, तो एस्कोमाइसिटीज में नहीं होगा, क्लब फंगाई में होगा। ड्यूट्रोमाइसिटीज में तो एसेक्सुअल स्टेज ही होता है, सेक्सुअल स्टेज होता ही नहीं। आर्टिफिशियल सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन, ठीक है, it gave equal weightage to vegetative and sexual character, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना। लीनियस और नेचुरल तुम्हारा Bentham and Hooker. Select the incorrect statement about eukaryotic mRNA post transcriptional. So it has 5 dash UTR and 3 dash UTR. Tailing takes place in nucleus. Capping helps in efficient translation. Splicing helps in removing of exon and joining of introns. बिल्कुल गलत। Removing of introns and, and joining of exons. Removing of introns and joining of exons.
चलिए, सेलाजिनेला डिफर्स फ्रॉम कॉनिफेरस, बिल्कुल भैया पढ़े हमने, Selaginella differs from coniferous life cycle pattern. Selaginella में तुम्हारा डिप्लोहेप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल होगा और कॉनिफर्स में तुम्हारा डिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल होगा। इन्फ्लोरेसेंस विद बेसीपिटल अरेंजमेंट पढ़ा हुआ है हमने, ये भी पढ़ा हुआ है। Basipetal arrangement, basipetal arrangement, basipetal arrangement, acropetal और बेसीपिटल अरेंजमेंट होता है, ठीक है। तो बेसीपिटल मतलब साइमोस हो गया और एक्रोपिटल मतलब तुम्हारा रेसिमोस हो गया। तो कौन सा आएगा? Brinjal, and it has epipetalous stamen, है ना, एपीपेटलस स्टैमिन, और ये एपीगाइनस भी होता है, ओवरी इसका इंफीरियर होता है। This is also good question. Tendrils in garden pea is modified, garden pea, garden pea is modified leaf, है ना। स्टेम टेंड्रिल तुम्हारा ग्रेप वाइन में होता है, लीफ टेंड्रिल तुम्हारा यहाँ पे। Meristems which appear early in the life of higher plants are responsible for formation of primary plant body are, primary plant body are कौन सा होगा? इंटरकैलरी मेरिस्टम और एपिकल मेरिस्टम। इंटरकैलरी तुम्हारा क्या होता है? जो डैमेज पार्ट है उसको फिक्स करता है, और एपिकल तो तुम्हारा है ही। सेकेंडरी में लेटरल आएगा, ठीक है, सेकेंडरी में लेटरल आएगा। Good question, this is also good question. Haplontic में मियोसिस होगा। अच्छा, shit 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 shit, sorry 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 sorry, हाँ वो हैप्लॉन्टिक में मियोसिस, क्या कर रहे हैं हम, ये हम सही किए ना, अरे यार ये ये होगा बी एन सी होगा, ठीक है, करेक्ट कर लेना प्लीज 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 प्लीज। हाँ 123 बिल्कुल सही, 123 both B and C are correct, haplodiplontic, diplontic और हैप्लोडिप्लॉन्टिक लाइफ साइकिल, ठीक है, गुड क्वेश्चन, ये वाला देख लेना प्लीज, करेक्शन 123 में करेक्शन, ठीक है, हाँ हाँ ठीक है, हैप्लॉन्टिक में मियोसिस होगा, क्या गलती करें, वही है ना कॉमन सेंस वाला चीज था, ठीक है, चलो कोई नहीं, ठीक।
हाँ जी, गड़बड़ कर दिए थे हम। चलो आगे। Which of the following is not a feature of collenchyma? Mechanical support, intercellular space, thickening of cellulose, present below the epidermis of dicot stem, present below the epidermis, thickening of cellulose, hemicellulose and lignin, lignification नहीं होता, ठीक है। आंसर तुम्हारा थ्री आ गया, आंसर तुम्हारा थ्री आ गया, ठीक। बुलीफॉर्म सेल्स स्वेल कर जाता है, presence of cuticle and bean shaped guard cells, dicot, dicot में बुलीफॉर्म नहीं होता, ठीक है, बीन शेप्ड गार्ड सेल हो जाएगा और क्यूटिकल तो प्रेजेंट हो सकता है, क्यूटिकल प्रेजेंट हो सकता है, तो बी एंड डी, ठीक है, आंसर तुम्हारा फोर्थ आ गया। हम्म, ठीक। Bark includes A and B, bark includes A and B, bark में क्या क्या रहता है पढ़ा है हमने, bark includes periderm and secondary phloem, bark includes periderm and secondary phloem. Select the incorrect match with respect to elements of phloem and their features. Elements of phloem and their features. Phloem fibers present होते हैं secondary phloem में, तो आंसर तुम्हारा डी आ गया। Immunosuppressant drug like dash and dash is responsible for graft reduction. Dash and dash is responsible for graft rejection. Here A and B are cyclosporin A, ठीक है, ये इम्यूनोसप्रेसेंट होता है, साइक्लोस्पोरिन ए तुम्हारा इम्यूनोसप्रेसेंट होता है, और जो ग्राफ्ट रिजेक्शन होता है that is equal because of cell mediated immunity. Good question. Which of the following technique involves the use of non ionizing radiation? Again हमने बात किया आयोनाइजिंग रेडिएशन और नॉन आयोनाइजिंग रेडिएशन। अब देखो रेडिएशन तीनों में किसी में यूज नहीं करते हैं, तो भैया एक ही आंसर बच जाता है। अच्छा नॉन आयोनाइजिंग, यहाँ तो आयोनाइजिंग है, ठीक है, ठीक है। एमआरआई में मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेज, ठीक है। Acid in the stomach and saliva in mouth are included in which of the following barrier? Physiological barrier में आएगा ना। फिजिकल बैरियर में स्किन और म्यूकस, ठीक है। सेलुलर बैरियर में पीएमएनएल, न्यूट्रोफिल्स वगैरह आ गया, और साइटोकाइनिन बैरियर में इंटरफेरॉन।
Which of the following statement is incorrect? Human protein alpha 1 antitrypsin obtained from transgenic animal is used to treat emphysema. ठीक। First gene therapy was done for ADA deficiency. ठीक। When ready-made antibodies are directly injected, it is called passive immunity. Incorrect. Yeah, it is called passive immunity. ठीक। Which of the following statement is correct about BT cotton? Which of the following statement is correct about BT cotton? ठीक है। <coughs> कॉटन बॉलवॉर्म और कॉर्न बोरर, तो ये गलत हो गया, ये भी गलत हो गया, ये भी गलत हो गया। BT stand for Bacillus thuringiensis, तो आंसर तुम्हारा सी हो गया। Homo habilis, Homo erectus, Neanderthal, Homo sapiens गलत है। 1450 सीसी होगा आंसर तुम्हारा, फोर्थ हो गया, 1450 सीसी होगा। Copper releasing IUD among the following is copper releasing IUD, CUT, CU7 and multi-load 375. Answer हो गया C. Control of bacterial pathogen by sulfa drugs किया हमने, ये कल भी किया था ये question. It is an example of competitive inhibition. Non competitive inhibition का एग्जांपल तुम्हारा साइनाइड वाला होगा, ये कल भी किया था। Completion of the meiotic division of secondary oocyte is induced by, of secondary oocyte is induced by secretion of acrosome which helps the sperm into the cytoplasm of ovum through zona pellucida and plasma membrane. Answer क्या हो गया? आंसर हो गया फोर्थ। 128 का 2 है, 128 कौन सा क्वेश्चन है? नो, 128 का 2 नहीं है। जे आई इंडियन वैरायटी है, जे आर रत्ना इंडियन वैरायटी है, 3 है। गलत है बालक, गलत है। चलिए आइए आगे। What is the mechanism of action of progesterone hormone? What is the mechanism of action of progesterone hormone? What is the mechanism of action of progesterone hormone? तो भैया क्या डायरेक्टली घुस जाता है, है ना, वाटर सॉल्युबल नहीं है, लिपिड सॉल्युबल है, तो हार्मोन रिसेप्टर कॉम्प्लेक्स जीनोम से बनाता है, डायरेक्टली घुस जाता है।
After successful in vitro fertilization, after successful in vitro fertilization, the fertilized egg begins to divide. Where is this egg transferred after it reaches into 8 cell stage and what is that technique called? तो भैया 8 सेल स्टेज, तो अप टू 8 सेल स्टेज फैलोपियन ट्यूब और इसको ZIFT कहते हैं। अगर 8 टू 16 ब्लास्टोमियर स्टेज आता तो फिर उसको यूट्रस में डालते और IUT करते हैं। ये भी बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, ये भी बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। चलिए अगला, which of the following plasma protein are needed for clotting of blood? Which of the following plasma protein are needed for clotting of blood? Which of the following plasma protein are needed for clotting of blood? Fibrinogen चाहिए होगा क्लॉटिंग ऑफ ब्लड के लिए, albumin blood colloidal osmotic pressure, globulin तुम्हारा immunity. If the recombinant DNA is inserted within the coding sequence of Z gene, तो Z gene तो मतलब क्या होगा, बीटा गैलेक्टोसाइडेज नहीं बना तो क्या होगा, तो क्या होगा, कलरलेस कॉलोनी या व्हाइट कॉलोनी बनाएगा। इसको हम कहते हैं इंसर्शनल इनएक्टिवेशन। क्या कहते हैं इसको? इंसर्शनल इनएक्टिवेशन। ठीक, 131 का डी होगा। 131 कौन सा है? अरे यार आज गलती कर रहे हैं हम क्या? अच्छा प्लांट डिजीज है ना, सॉरी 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 सॉरी, 131 का डी होगा ना, ठीक बोल रहे हो, ट्राइकोडर्मा होगा। और बैसिलस थुरिंजिएंसिस ये तुम्हारा पेस्ट कंट्रोल के लिए होता है, है ना, इंसेक्टिसाइडल, इंसेक्टाइडल। ठीक है ठीक है, 131 का डी होगा। 33 का 4, 33 का तो 4 ही है, ठीक। चल अगला आओ आ जाओ। कुछ इक्का दुक्का क्वेश्चन देखो यार, हम भी तुम्हारी तरह लाइव सॉल्व करते हैं, ठीक है, तो इक्का दुक्का अगर गड़बड़ भी हो जाएगा तो मैनेज कर लेना, ठीक है। वैसे हम बता देंगे, कमेंट सेक्शन में डाल देना, हम करेक्ट कर देंगे। कभी कोई क्वेश्चन पढ़ने में गलती हो जाता है हमसे भी ना, सिली मिस्टेक तो हम भी कर सकते हैं, है ना। चल, which of the following is incorrect match, which of the following is incorrect match, incorrect. Reptiles uro, uricotelic ठीक है, इंसेक्ट यूरिकोटेलिक ठीक है, ब्लड भी, बर्ड भी यूरिकोटेलिक होगा, है ना, मैमल्स तुम्हारा यूरियोटेलिक होंगे। Fertilization in the life cycle of Plasmodium vivax occurs in fertilization gut, gut of mosquito पे होता है फर्टिलाइजेशन, गट ऑफ मॉस्किटो पे।
In Ascidia notochord is present in, in Ascidia तुम्हारा है ना, नोटोकॉर्ड जो है लार्वल टेल में प्रेजेंट होता है। गुड क्वेश्चन, इसको डालो, डालो चिट्टू plus question. The structures which will help in distinguishing male from female is, देखो एनल सर्काई दोनों में प्रेजेंट होता है, एनल स्टाइल मेल में प्रेजेंट होता है, बाकी सब कुछ विंग्स तो होता ही नहीं है, तो आन-, अ, विंग्स होगा ना, विंग्स तो दोनों में होगा, क्या कहते हैं हम, ओह, एनल स्टाइल सिर्फ मेल में प्रेजेंट होगा, ठीक है, और एनल सर्काई दोनों में प्रेजेंट होगा, विंग्स भी दोनों में प्रेजेंट होगा, मेल्फिजियन ट्यूब्यूल्स भी होगा। Uh, correct statement among the following is, correct statement among the following is, catalase और पेरोक्सीडेज के लिए तुम्हारा हीम है, ठीक है, प्रोकार्बोक्सीपेप्टाइडेज के लिए जिंक होता है, नियासिन होता है, मोस्ट अबंडेंट एनिमल प्रोटीन होता है, ठीक है, most abundant plant protein rubisco होगा। चलिए ज्वाइंट पे एक फंडा बॉक्स कल करेंगे, ठीक है, मतलब ज्वाइंट पे एक कॉन्सेप्ट बॉक्स कल करेंगे, ठीक है। Atlas axis pivot, pubis symphysis cartilaginous, humerus and glenoid cavity, ठीक है, carpal and metacarpal of thumb saddle होगा, तो आंसर तुम्हारा डी आ गया। What is true with respect to loop of Henle? What is true with respect to loop of Henle? What is true with respect to loop of Henle? Reabsorption in this segment is more than a PCT. आ, नहीं। Descending limb is impermeable to water, permeable to water है, गलत हो गया। Ascending limb is the concentrating segment, नहीं। It plays a significant role in maintenance of high osmolarity in interstitial fluid. Most appropriate answer लो इसमें, वैसे तो सारा कोई सही नहीं है, बट फोर्थ ले लो, ठीक है, ज्यादा अप्रोप्रिएट है। वैसे तो वासा रेक्टा प्ले करता है उसको, बट ठीक है, कॉन्सेंट्रेशन ऑफ यूरिन करा रहा है हेनलेस लूप, है ना, कॉन्सेंट्रेशन ऑफ यूरिन, तो मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर लेके यहाँ से निकल सकते हो। The nerve impulse is also termed as a nerve impulse, impulse, impulse जो है वो क्या कह सकते हैं उसको, एक्शन पोटेंशियल कहेंगे, ठीक है, ठीक। A band, I band, H zone, Z line, तो आपको बताना है डार्क बैंड ए तो तुम्हारा ए बैंड है, ठीक है, बी तुम्हारा आई बैंड है, सी तुम्हारा जेड लाइन है और डी तुम्हारा एच जोन है, ठीक है। A band, I band, Z line और एच जोन, ठीक है। The reflex action in which there is ejection of stomach content through mouth, it is regulated by medulla. Vomiting कह रहा है, ठीक है, it is regulated by medulla, इस पे आता है, वॉमिट सेंटर आपका मेडुला में है। हाइपोपैराथायरॉयडिज्म, हाइपर नहीं है, हाइपोपैराथायरॉयडिज्म, हाइपोपैराथायरॉयडिज्म, पैराथायरॉयडिज्म बोल रहा है, ठीक है, तो hypocalcaemia tetany. Blood calcium level increase करता है पैराथायरॉयड हार्मोन, ठीक है, ब्लड कैल्शियम लेवल इंक्रीज करता है तो इसको टेटनी हो सकता है, ठीक है, गुड क्वेश्चन, इसको मार्क करो। पैराथायरॉयडिज्म है, देख लेना, थायरॉयडिज्म नहीं है। माइस्थीनिया ग्रेविस तुम्हारा न्यूरोमस्कुलर जंक्शन पे काम करता है तो वहां पे गलत हो गया, ठीक। Which of the following statement is wrong? 500 ml, बाप रे बाप, आधा लीटर ज्यादा नहीं हो गया, ठीक है। तो lack of menstruation can be indicative of pregnancy, ठीक है, ठीक है, ठीक है। The correct description of a certain part of normal human skeleton is true ribs 11th and 12th are not country, true ribs नहीं है। एक्सियल स्केलेटन है ना, एक्सियल स्केलेटन 80 बोन होगा टोटल, और अपेंडिकुलर में फ्लोटिंग तुम्हारा 11th एंड 12th है, ठीक है, ये तुम्हारा 7 पेयर 1 टू 7, ठीक है, और 8 9 10 तुम्हारा फॉल्स होता है। एक्रोमियन प्रोसेस तुम्हारा ग्लेनॉइड कैविटी के साथ जुड़ा रहता है। Embryological support for evolution was proposed by, embryological support है ना, एम्ब्रियोलॉजिकल सपोर्ट याद करो, embryological support Ernst Haeckel. Von Baer इसको डिसअप्रूव किया था, वॉन बेयर इसको डिसअप्रूव किया था। ह्यूगो डी व्राइज म्यूटेशनल थ्योरी और अल्फ्रेड वॉलेस तुम्हारा मलय आर्चिपिलागो, ठीक। Which of the following is a matching pair? Which of the following is a matching pair?
हम्म, पल्मोनरी गलत। Closure of semilunar valve and the beginning of ventricular systole, diastole. First heart sound due to opening, closure of atrioventricular valve. तो आंसर हो गया टी वेव, आंसर हो गया T wave. Select the incorrect statement. Although radially symmetrical animals are common in ocean, all vertebrates are bilateral symmetrical. अच्छा, Choanocytes in sponges trap food and filter feeding by ingesting it. Ctenophores such as comb jellies move by cilia and have nematocysts to capture their prey. Neopilina is a connecting link between Annelida and Mollusca. इसके बाद निमेटोसिस्ट तुम्हारा स्टिंगिंग सेल्स होते हैं, इसके पास नहीं प्रेजेंट होता, ठीक है। The volume of air involved in breathing movement can be estimated by spirometer, है ना, वॉल्यूम है ना, स्पायरोमीटर से पता चलता है। क्या नहीं पता चल सकता? रेसिडुअल वॉल्यूम नहीं पता चल सकता। कैपेसिटी में कौन कौन सा पता नहीं चल सकता? टोटल लंग कैपेसिटी, कैपेसिटी और फंक्शनल रेसिडुअल कैपेसिटी पता नहीं चल सकता। Oncogenes are associated with obviously cancer, cancer ही कराएगा ना, ऑन्कोजीन है तो ऑन्को मतलब कैंसर होता है, तो oncogenes are associated with cancer. Term molecular scissor पढ़े हमने, रेस्ट्रिक्शन एंजाइम को हम मॉलिक्यूलर सीजर भी बोलते हैं, रेस्ट्रिक्शन एंजाइम को हम मॉलिक्यूलर सीजर भी बोलते हैं। Select the correct pair of restriction enzyme that produce blunt end. हमने बात की थी ब्लंट एंड की, तो इको आरवी तो प्रोड्यूस करता है, इको आरवी तो प्रोड्यूस करता है, इको आर वन और बैम एच वन नहीं करता, तो ये नहीं करता, ये नहीं करता, ठीक है। तो अब इन दोनों में से कोई एक ही होगा, अब इन दोनों में से कोई एक ही होगा। एस एम ए वन भी ब्लंट एंड प्रोड्यूस करता है, तो ऑप्शन एलिमिनेट करोगे तुम्हारा आंसर आ जाएगा। अगेन इसको लाल दो, गुड क्वेश्चन, इको आरवी पे सवाल आया हुआ है, तो ये अच्छा क्वेश्चन है, ये आएगा एग्जाम में। Select the correct option. Peripatus is the connecting link between Annelida and Arthropoda, बिल्कुल सही। टर्म म्यूटेशन ह्यूगो डिवराइज गलत। लुइस पाश्चर एक्वायर्ड ट्रेट तुम्हारा Lamarck. Darwin finches special creation नहीं है, नेचुरल सिलेक्शन की बात कर रहा है। Hardy Weinberg equation two P Q heterozygous individual है ना, टू पी क्यू तुम्हारा रिप्रेजेंट कर रहा है heterozygous individual. Which of the following is incorrect with respect to drug and its use? Taxol cancer treatment, benzodiazepine बिल्कुल, सेडेटिव पेन किलर बिल्कुल, डिप्रेसेंट नहीं होता, स्टिमुलेंट होता है ये। एम्फेटामिन शक्तिमान ड्रग है, स्टिमुलेंट बोल रहे हैं, ड्रग्स पे सवाल आएगा, ड्रग्स ड्रग्स ड्रग्स, ठीक है, तो ड्रग्स पे भी एक कॉन्सेप्ट बॉक्स करेंगे, ऑलरेडी किया है वैसे मैंने, वही वाला डाल देंगे, ठीक है। हम्म।
Complete the following analogy by choosing the correct option, by choosing the correct option. क्या? पॉलिकोथर्मल, हीमोथर्मल, मतलब वार्म ब्लडेड, वार्म ब्लडेड में मैमल्स आ जाएगा, वार्म ब्लडेड में मैमल्स आ जाएगा। अच्छा ठीक। Hollow long bones with air cavities, मतलब बर्ड्स में पाया जाएगा। Hollow long bones with air cavities, ठीक है, hollow long bone with air, Macropus बंदर हो गया, टेरोपस तुम्हारा कंगारू, क्रोवस और ये आ गया ना, ठीक है, ठीक। अच्छा, which of the following factors affect the enzyme activity? Which of the following factor affects the enzyme activity? बिल्कुल तीनों इफेक्ट करेगा एंजाइम एक्टिविटी, तीनों इफेक्ट करेगा enzyme activity, temperature, pH and concentration of substrate, तीनों इफेक्ट करेगा। ठीक, चलिए। The middle ear cavity is connected to the pharynx by Eustachian tube, पढ़ा है हमने ना, is connected to the pharynx by Eustachian tube, ठीक है। Secondary messenger in the target cells are activated in response to, तो सेकेंडरी मैसेंजर कब आता है? जब वाटर सॉल्युबल वाला होता है, मतलब प्रोटीन वाले हार्मोन्स होंगे, तो मतलब इंसुलिन, इंसुलिन हो सकता है, एफएसएच हो सकता है, यहाँ वाटर सॉल्युबल वाला काम करेगा। ठीक। Which of the following is a vectorless method of gene transfer? Electroporation है ना, it is a vectorless method. बाकी सारे वेक्टर्स ये कॉस्मिड, प्लाज्मिड और याक, ईस्ट आर्टिफिशियल क्रोमोसोम और बैक तुम्हारा bacteria artificial chromosome. Which type of cartilage is present in the outer ear and between adjacent bones of vertebral column? बार बार इस सवाल मैंने कराया है, बार बार ये सवाल मैंने कराया है। इलास्टिक कार्टिलेज और व्हाइट फाइब्रस कार्टिलेज कराया ये वाला सवाल मैंने। Ringworm is cause due to, ringworm is cause due to except पूछ रहा है, तो माइक्रोस्पोरम, ट्राइकोफाइटन, एपिडर्मोफाइटन से होता है, फंगल डिजीज है। वुचेरिया बैनक्रॉफ्टी से तुम्हारा क्या होता है? तुम्हारा फलेरिया होता है। पैनक्रियाज इंसुलिन ठीक है, parathyroid parathormone movement of from bones to blood ठीक है, प्रिवेंट डायूरेसिस ठीक है, acts on the smooth muscles to stimulate the contraction, नहीं भैया ये गलत बोल रहे हो, ये गलत बोल दिए ना तुम, ठीक है। मायोमेट्रियम पे ऑक्सीटोसिन काम करता है, है ना, ऑक्सीटोसिन काम करता है।
Protonephridia is the main excretory organ for nephridia, protonephridia, है ना, प्लाटी हेलमिंथस के केस, प्लाटी हेलमिंथस है ना, फ्लेम सेल्स, ठीक। All of the following are endoparasite in human except Hirudinea, तुम्हारा लीच है ना, एक्टोपैरासाइट है, है ना, ectoparasite. Metamerism segmentation is a feature exhibited by, metamerism is a feature exhibited by chordates. ये वाला पे सवाल आया हुआ है, पेंट्यूलाटा होता है सी पेन, है ना, और गोर्गोनिया सी फैन होता है, सब हमको याद है। पेंट्यूलाटा होता है सी पेन, याद है, इस पे सवाल आएगा। अगला, in Obelia medusa produces polyp asexually. अच्छा, पॉलिप प्रोड्यूसेस मेड्यूसा एसेक्सुअली, उल्टा होता है, ठीक है। Fasciola absorbs nutrient from host directly from the body surface, ये भी बॉडी सरफेस नहीं अंदर होता है, तो दोनों स्टेटमेंट इनकरेक्ट है, आंसर आपका बी हो गया, ठीक है। तो हमने कंप्लीट कर लिया 100 question. Please comment your score और कॉन्सेप्ट बॉक्स में आपको क्या-क्या चाहिए, आपको क्या-क्या लगा कि सर इसके वाले पे कॉन्सेप्ट बॉक्स करा दो, ठीक है। The whole point of giving the test is कि हमारा कॉन्सेप्ट बॉक्स स्ट्रेंथन हो, तो मैं कोशिश करूंगा ज्वाइंट कराने का, ठीक है, और ड्रग्स कराने का। और भी कुछ अगर आपके दिमाग में है तो बताना, वो कॉन्सेप्ट बॉक्स में कराएंगे। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन दबाइएगा ताकि कोई नोटिफिकेशन मिस ना करे। आपका प्रोग्रेसिवली नंबर और आपका कॉन्सेप्ट बूस्ट होता जाएगा। अगर 1000 क्वेश्चन सीरीज करना है तो भी कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, तो हम लोग कल परसों 1000 क्वेश्चन सीरीज करेंगे, ठीक है। चलो, take care, bye bye and have a great day, thank you.